हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल अब सब कैसे हो अपने अपने घर पे ही हो न तो फिर आज मैं आपके साथ एक नया चीज शेयर करने जा रहे हैं बहुत दिनों से जुई मिठाई खाना है मिष्टी मिष्टी ऐसे बोल रहे हैं लेकिन हमने काफी दिनों से बाहर का कु काना को और फिर अभी तो सब कुछ बंदी है तो फिर मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा दू बचा हुआ है तो सोचा कि उसको घर में ही थोड़ा सा उसकी दरब उसके लिए हुआ ही होगा 2-3 वीस घ्रकम झैप साथ हाम कूअ मिठाई बनाई लो तो फिर कुछ नया चीज शे अगर ना करूं ऐसा तो कभी हो नहीं सबता तो फिर हम बहूती बेशिक इंंग्रीडियंट्स जो घर पे होगा ही आपके पास तो फिर उस चीज से हम कैसे मिठाई बनाते हैं तो फिर उसको आप अभी देख लीजे तो फिर अगर आपके घर में बच्चे हैं या फिर आपको भी थोड़ा सा मिठाई खाने का मन किया तो फिर आप बना सकते हैं बहुत इजीली बहुत सी बेसिक कुछ इंग्रीडियन्स के साथ तो चलिए देखते हैं कैसे आप घर पे बहुत इजीली मिठाई बना सकते हैं जैसे कि आप देख रहे हो इसमें थोड़ा सा निम्मू डालके दुट को मैंने काट लिया अधाब फाट दिया आप इसमें थोड़ा सा विनेगर भी डाल सकते हैं या फिर वो छेना काटने का जो पाउडर होता है इससे भी आप कर सकते हैं थोड़ा सा ही निम्मू जाए विस्क पूल थोड़ा सा या फिर थोड़ा सा विनेगर यह सब तो बहुत ब्रेसिक चीज है जो घर पे होता ही है विनेगर तो होता ही है यह जैसे हैसे कर दे मैंने काट लिया कि अब इसको बंद कर दीजिए है अब हम इसको एक चलनी की मदद से चान के छेना को अलग कर लेंगे अब हम इसको चलनी की मदद से चान के अलग कर लेंगे छेना को कि यह जो पानी है ना कि इसको अब आटा गुल में के काम में भी लगा सकते हैं इससे आटा बहुत सॉफ्ट बनता है अब हम इसको यह कटोरी में डाल नेंगे थोड़ा सचेना इस बॉल जयता बन गया है अब हम इसको कि अब हम इसके साथ थोड़ा सा शूगर फावडर सूगर पावडर क्या है अब चीनी को यस्थ ऐसे मिक्सी में पीस लीजी बस हो गया शुगर पाउडर और मिल्क पाउडर या फिर चॉकलेट पाउडर मेरे पास मिल्क पाउडर नहीं है पर थोड़ा सा चॉकलेट पाउडर है तो फिर इस चॉकलेट पाउडर से मैं बनाऊंगी मिल्क पाउडर नहीं है मिल्क पाउडर तो किसी करते हैं या फिर थोड़ा सा रिफाइन ओयल तो ये सब चीज तो बहुत ही बेसिक है ये तो घर पे रहता ही है तो चलो हम इसको बनाते हैं कड़ाई को हलका सा गरम करके फिर इसको एकदम लो फ्लेम में कर लेना फिर हम इसको ये जो छेना निकला है इसको कड़ाई में दे लेगे अब 3 टेबिल स्पून शुगर पाउडर दागे, वह आपके अंदाजा से मिठा, आपके अंदाजा से ही डाला, अब 1 टेबिल स्पून चॉखो पाउडर दागे, ये तो मिक्स करेंगे, फोड़ा से घी डालेंगे, दालेंगे, फिर देहेछ, अब 3 टेबिल स्पून जाएखे, त्भाण मेंने पास घी है इसलीए, नहीं तो आपके अब आपके यह ने आपके तो आपके ज़्यान, आपके थोड़ा सा कोईल या थोड़ा बाटा भी टाल सकते हैं। जो भी है उससे ही बाद लेगा। जैसे कि आप देख पारें कि यह अल्मूस्ट बन गया है और कडाई से सब कुछ सेपर्ट हो गया है। यह एक दम थिक हो गया है। रेडी है। अब मैं इसको चोकलेट मावा को इस प्लेट में सेट करूँगी। यह प्लेट मैंने ले लिया साफ कर लिया फिर इसमें थोड़ा सा घी। पिल्कुल ही थोड़ा सा घी लेके इसको ग्रीस कर लेना। ताकि आप जब इसको मावा को सेट होने के बाद उठाएंगे इसमें ना चिपक के टूट तूट ना चाहें इसलिए अब इसमें थोड़ा सा तीह लिया थोड़ा सा बटर भी देदें जो भी आपके पास है बस उससे अब लेके अबिसको इसकर आप कि यह से बोक्स की तरह सेट कर लिना लास्ट भी मैंने थोड़ा से ड्राइब चोट्स आमंड सैप इसके उपर ऐसे करके स्प्रिंकल कर देना अगर आपके पास कैश्यू है तो कैश्यू दे देना अगर किस्मिस है किस्मिस देना फिर इसको हम एक घंड़ा के लिए फ्रेज में रख देंगे फाइनली एक घंड़े बाद यह पूरा सेट हो गया है इसको हम अभी पीस पीस करके काट लेंगे यह हुआ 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 है किस्मिस कर झाल इुआ है यह वगग वया है यह हमारा चोकलेट मावा बर्फी is ready